नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anshu Kumar Singh और आप देख रहे हैं Anshu Creative. हमारे और आपके चैनल पे हम दोनों का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं, जब भी आपके छत में क्रैक आता है तो इसको हम किन किन तरीक़ों से ठीक कर सकते हैं। छत आपकी लीक होती है तो आपको किन किन तरीक़ों से ठीक कर सकते हैं। मैं आज कुछ आपको तीन से चार पाँच तरीके बताने वाला हूँ। अगर आपको अच्छे लगे तो वीडियो ज़रूर लाइक करें और नए हैं तो साथ जुड़कर रिक्वेस्ट बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ज़्यादा वेस्ट नहीं करूँगा टाइम, मैं सीधा टॉपिक पे आऊँगा। दोस्तों सबसे बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होती है हमारी छत पे लीकेज की। काफ़ी बार क्या होता है, घर बनाते के साथ ही छत लीक होना होनी चालू हो जाती है। काफ़ी बार कुछ टाइम लगता है लेकिन फिर लीक होने चालू हो जाती है। क्या लीक होना हम रोक सकते हैं? एक तो मैंने बताया था कि ये लीकेज की प्रॉब्लम जो है ये घर बनाते टाइम पे अगर अगर आप ध्यान देंगे तो ये कभी नहीं आएगी। अगर आप घर बनाते टाइम पे गलती करते, मिस्टेक करते तो सबसे ज़्यादा गलती तभी दिक्कत आती है आपके छत के ऊपर लीकेज की। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे ये हो जाता है कि आपको घर बनाने टाइम पे एक एक बात का ध्यान रखना है। मैंने पर्टिकुलरली इसके ऊपर एक टॉपिक बना रखा है, एक वीडियो बना रखी है कि आपको घर बनाने टाइम पे किन किन बातों का ध्यान रखना है और साधारण तौर पे आप कौन से उपाय कर सकते हो जिससे कि आपके छत के ऊपर लीकेज ना आए। अब दोस्तों आज की वीडियो में पर्टिकुलरली मैं आपको तीन से चार उपाय बताने आया हूँ जिससे कि अपने घर का लीकेज को आप ठीक कर सकते हो, क्रैक्स को ठीक कर सकते हो, भर सकते हो। तो दोस्तों वो सारे मैं आपको ऑन कॉपी पेन बताऊंगा। कुछ आपको ऐसे भी बता देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आ जाता है ग्राउटिंग का प्रोसेस। ग्राउटिंग का प्रोसेस आप एक पिक्चर यहाँ पे आप साइड में देख रहे होंगे। ये जो पिक्चर देख रहे हैं इसमें दोस्तों ग्राउटिंग का प्रोसेस ये तब काम का है जब आपके छत पे बहुत बड़े क्रैक्स हैं, बहुत ज़्यादा बड़े क्रैक्स हैं। और दोस्तों ये ग्राउटिंग के प्रोसेस में क्या करते हैं कि आपके दीवार में जैसे आप देख रहे हैं इंजेक्ट किया गया है निप्पल, इसी हिसाब से निप्पल इंजेक्ट किया जाता है और फिर उसके बाद waterproofing केमिकल मिलाकर के साथ में सीमेंट के साथ और प्रेशर के साथ उस क्रैक्स को भरा जाता है निप्पल से। और फिर ये लोग जो इसके लेबर या मिस्त्री होते हैं या फिर इसके ठेकेदार होता है वो, वो एटलीस्ट कम से कम दो तीन साल का उसके साथ गारंटी लेता है कि अगर आपके छत में waterproofing में कोई भी दिक्कत आती है, लीकेज दोबारा कोई भी होती है तो वो खुद करके जाएंगे। और हर एक निप्पल का कॉस्ट होता है एटलीस्ट सौ रुपये। तो दोस्तों आप ये ग्राउटिंग का प्रोसेस करवा सकते हैं, थोड़ा कॉस्टली है लेकिन करवाने में कोई दिक्कत नहीं है और ये इफ़ेक्टिव प्रोसेस है, सबसे इफ़ेक्टिव प्रोसेस में से एक है। ग्राउटिंग करवाते हैं तो कभी भी आपके छत पे जल्दी क्रैक्स जो आई हैं उससे पानी लीकेज नहीं होगा। ये सबसे इम्पॉर्टेंट और इफेक्टिव प्रोसेस है। अब दोस्तों कुछ प्रोसेस जो आ जाती है काम चलाओ और करने के साथ आपको उसके ऊपर भी कुछ ना कुछ करवाना पड़ेगा तभी जाके वो ठीक रहेंगे। वो मैं आपको कॉपी पेन के ऊपर बताता हूँ। केमिकल प्रोसेस जो कि नॉर्मली सीमेंट के साथ मिल के पोत लिया कर लिया, तो वो सब प्रोसेस मैं आपको कॉपी पेन के ऊपर बताता हूँ। चलिए दोस्तों कॉपी पेन के ऊपर आ जाते हैं।
कि मैंने इसमें बताया आपको सबसे बेस्ट मेथड तो आपका हो गया ग्राउटिंग। उसके बाद मान लीजिए कि आपका ये छत है, कॉपी पेन के ऊपर आगे थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे कि आपका ये छत है, छत के ऊपर आपके क्रैक्स हैं तो इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए क्या पहला उपाय तो ग्राउटिंग बताया मैंने, दूसरा उपाय दोस्तों इसमें आ जाता है केमिकल ट्रीटमेंट। अब केमिकल ट्रीटमेंट में बहुत सारे केमिकल्स हैं आजकल जिससे कि आप इसे क्रैक्स को टेम्प्रेरी ठीक कर सकते हैं। सबसे इसमें सबसे बेस्ट है कि आप सुपर लेटेक्स नाम का एक केमिकल आता है, वो आप बाय कर लीजिए, डॉक्टर फिक्सिट का है, और इसको किसी भी शॉप से आराम आराम से आप बाय कर सकते हैं। और लगाने से पहले आप उस पर कुछ बातों का बिल्कुल ध्यान रखें, जैसे कि आपकी छत है, छत में आपको पता नहीं आपको क्रैक्स कहाँ से हैं, अगर पता है तो भी आपको ये काम करना ही पड़ेगा, अगर नहीं पता है तो, तो आप पूरी छत को अच्छी तरह से सफाई करवा लीजिए, घिस के घिस घिस के घिस घिस के अच्छी तरह से सफाई। और सफाई करने के बाद ब्रश, तार ब्रश से बिल्कुल सफाई करना है, फिर लास्ट में इसको धो लेना है, इसको बिल्कुल क्लीन हो जाना चाहिए। और ये ये क्रैक्स अगर आपको अच्छी तरह पता है तो उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए क्रैक्स को, खास कर अगर नहीं पता है तो पूरा छत को ही साफ़ करवा लीजिए। उसके बाद सुपर लेटेक्स केमिकल जो बताया मैंने आपको, ये ले लीजिए और उसके बाद इसको आपको लगाना है एक रेशियो दो के फॉर्मेशन में, मतलब कि इसमें एक जो होगा आपका केमिकल होगा और दो इसमें हो क्या होगा, सीमेंट होगा। तो एस, इसका एक मोटा पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बनाने के बाद इसको धीरे धीरे क्रैक्स पे लगा दीजिए, या फिर आपको क्रैक्स पता पर नहीं तो पूरे पूरे छत पे इसको पेंट की पूरे क्रैक्स क्रैक्स पे लगा दीजिए, नहीं तो इसको पूरे छत पे इसको पेंट कर सकते हैं। पेंट का कैसे करना है इसको, पेंट आपको एक बार ऐसे करना है, फिर तीन चार घंटे इसको करने छोड़ने लगा के छोड़ दीजिए और उसके बाद दूसरा दूसरा कोट आपको ऐसे ऐसे करना है, ये कर दीजिए। इससे भी आपका टेम्परेरी काम हो जाएगा, एटलीस्ट एक से डेढ़ साल दो साल का काम आपका हो जाएगा। अगर आप हज़ार रुपये तक में अपना काम छत का ये ठीक करवाना चाहते हैं तो ये एक मस्ट उपाय है, इससे आप कर सकते हैं। नहीं तो फिर एक उपाय और इसमें आ जाता है जो आप परमानेंटली इसको ठीक करने का, कुछ लंबे टाइम तक इसको ठीक करने का उपाय है, वो है इसके ऊपर पीसीसी का, इसके ऊपर पीसीसी का ये तो आप करवा ही लीजिए। ये करवाने के बाद आप क्या कीजिए, इसमें दो इंची का मोटा पीसीसी डलवा लीजिए। इसको इसी तरह से इसके करवाने के बाद, केमिकल ट्रीटमेंट करवाने के बाद दो इंची का पीसीसी इसके ऊपर से डाल सकते हैं। इससे बेनिफिट होगा कि आप प्लस दोस्तों पीसीसी डालने के टाइम पे आपको एक बात मस्ट ध्यान रखना है, इसका स्लोप मेंटेन करना है आपको अच्छी तरह से। स्लोप मान लीजिए कि आपने छत के इस कोने में ड्रेनेज का सिस्टम देखा है जहाँ से आपका पानी नीचे की तरफ जाएगा, तो आपका पूरे छत का स्लोप जो है, छत पे कहीं भी पानी नहीं रुकना चाहिए, सारा पानी एकदम से साफ के सब इस तरफ जाना चाहिए। चाहे वो किसी भी कोने से आपका पानी आ रहा हो तो सब एक स्लोप की तरफ जाना चाहिए। अगर स्लोप इस तरफ है इस तरफ जाना चाहिए, स्लोप इस तरफ है तो इस तरफ जाना चाहिए। तो स्लोप का ध्यान मस्ट रखिए पीसीसी करने के बाद। और दोस्तों इसमें एक मेथड और आ जाता है, चाइना चाइना मोज़ेक के नाम से है।
तो दोस्तों ये चाइना मोज़ेक का क्या है, ये छोट, ये नॉर्मली एक आपने देखा होगा छोटे छोटे टाइल्स सीमेंट की तरह होता है। इसको डालने के बाद उसको टाइल्स का पीसेस होते हैं जो कि आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएगा, उस हिसाब से आप उसको लगा दीजिए। चाइना मोज़ेक अगर डायरेक्ट भी करवाते हैं तो भी आपको केमिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तीसरी इसमें तीन, मैं चार चीज़ें बता चुका हूँ दोस्तों, और एक चीज़ और इसमें और बता देता हूँ। एक केमिकल दोस्तों और आता है इसमें, जिसको फास्ट फ्लेक्स के नाम से जाना जाता है। फास्ट फ्लेक्स को और वाइट सीमेंट को मिला लीजिए, उसमें उसका एक पेस्ट बना लीजिए, और प्लस जो भी आपके ऐसे ऐसे क्रैक्स हैं, खासकर जो क्रैक्स हैं, तो इनको इस पेस्ट को इन क्रैक्स में भर दीजिए अच्छी तरीके से। धोने और सफाई करने के बाद इससे भी आपका बहुत टाइम तक कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक मेथड और इसमें आखिरी मेथड में और आ जाता है इसमें कोल तार का। ये कोल तार का मेथड भी एक अच्छा मेथड है। इस कोल तार के मेथड से आप जैसे कि जो सड़क पे आपका कोल तार लगाया जाता है उसी को, उसकी भी एक कोटिंग, दो कोटिंग आप चाहें तो अपने छत के ऊपर कर सकते हैं। उस कोटिंग में भी आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि ये कोटिंग ऐसे हो। अगर आप लिक्विड, आजकल एक ये चटाई की तरह आता है, उसको बिछा करके उसके ऊपर से गर्माहट मार देते हैं जो कि चिपक जाती है, अगर वो भी कर सकते हैं। प्लस एक लिक्विड की तरह उसको पिघला करके हम इसके ऊपर लगा सकते हैं दो कोट। दो कोट लगाने के बाद भी ये waterproofing का काम एक नंबर बहुत अच्छे तरीके से करेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी ही थी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं, और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें, और लाइक करने के बाद अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। तो नए हैं तो हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।